जो आज आई हमारे पास Hyundai वेन्यू, जो हम लोग इसमें जो है विदाउट वायरिंग कटिंग इंस्टॉलेशन करेंगे। हम लोग इसमें जो है cruise control हम लोग जो इसमें जो है एक्टिवेट करने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक बने रहे, वीडियो का इंटरेस्टिंग होने वाला है। हेलो गाइस, मैं हूं Sumer Singh and welcome back my YouTube channel. जो दोस्तों आज हमारे पास है ये Hyundai वेन्यू, जो ये हमारा 2023 मॉडल है, जो हम लोग इसमें जो है आ, आ, हमारा जो है cruise control हम लोग जो इसमें जो है एक्टिवेट करने वाले हैं। इसमें आपको स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल दिया हुआ रहता है, वो राइट हैंड साइड पे आपको जो है एम I D इसमें आपको जो है देखने को मिलती है। जो इसको हम लोग जो है एम I D को हम लोग जो है रिमूव करके ये हमारा जो है स्टेयर ये आपका cruise control हम लोग जो इसमें जो है इंस्टॉलेशन करेंगे। और ये करेंगे हम लोग पूरा विदाउट वायरिंग कटिंग हम लोग जो इसमें जो है इंस्टॉलेशन करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहे, वीडियो का इंटरेस्टिंग होने वाला है। जैसे आपको वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। तो ये फर्स्ट आप देख सकते हैं ये वाला जो है Hyundai की ओरिजिनल है ये, ये आपका ये cruise control जो हम लोग इसमें जो है इंस्टॉलेशन करेंगे। और ये करेंगे हम लोग पूरा विदाउट वायरिंग कटिंग हम लोग जो इसमें जो है इंस्टॉलेशन करने वाले हैं। तो फर्स्ट आप देख सकते हैं ये वाला जो है हॉर्न पैड और ये वाला जो है एयर बैग रिमूव करने के लिए, तो इस टाइप से हम लोग जो है ये लंकी टूल किट ले लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे आपको ये वाला जो है ये लंकी बोल्ट देखने को मिलता है, ये एक, एक आपको यहाँ पे देखने को मिलता है और एक जो है राइट साइड और एक आप जो है लेफ्ट साइड इसमें आपको जो है ये लंकी बोल्ट इसमें आपको जो है देखने को मिल जाता है। और जैसे आप कभी खोल लोगे तो यहाँ पे जो है हमारा ये वाला जो है हॉर्न पैड आराम से निकल जाता है। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और यहाँ पे यहाँ पे जो ये वाला जो है आ, ये वाला जो हॉर्न पैड में यहाँ पे आपको जो एयर बैग का सॉकेट दिया हुआ रहता है। तो ये वाला जो है आ, ये वाला जो एयरबैग का सॉकेट निकाल के हम लोग जो है ये वाला जो है स्टेयरिंग हम लोग जो है पूरा बाहर कर लेंगे। और हमारा जो इसमें जो है हमारा जो cruise control है इसमें हम लोग जो है इसके अंदर बिल्कुल प्रॉपर तरीके से ये हमारी जो है एम I D निकाल के हमारा जो है cruise control हम लोग जो इसमें जो है एक्टिवेट कर देंगे। तो फर्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने जो है स्टेयरिंग को हमने बिल्कुल गाड़ी से बाहर कर दिया है और ये वाली जो है एम I D को हम लोग जो है रिमूव करके ये हमारा जो Hyundai का ये वाला जो है ओरिजिनल वाला है ये आपका cruise control हम लोग जिसमें जो एक्टिवेट हम लोग करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आपको बारकोड यहाँ पे और आपको इस पे जो है पार्ट नंबर भी देखने को मिल जाता है। और ये रहेगा हमारा पूरा सॉकेट टू सॉकेट रहने वाला है। और ये हम करेंगे पूरा विदाउट वायरिंग कटिंग। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये रहता है हमारी पूरी हार्नेस रहती है और ये सॉकेट टू सॉकेट रहता है और गाड़ी में किसी प्रकार का भी कोई वायरिंग कटिंग नहीं होता है। आपकी कोई सी भी गाड़ी हो, न्यू हो, ओल्ड हो, हमारे पास इसका जो स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल और इसका जो है cruise control हमारे पास एक्टिवेट हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग जो है नीचे वाला जो फाइबर पार्ट है वो हम लोग खोल लेंगे और यहाँ पे एक स्क्रू दिया हुआ रहता है और ये वाला यहाँ पे देख सकते हैं पहले ही हमने खोल लिया इसका स्क्रू।
और ये स्क्रू खोलने के बाद में ये वाला हमारे ये वाले जो है एम I D को हम लोग जो है बिल्कुल निकाल लेंगे। और यहाँ पे हमारा जो है ये आप देख सकते हैं एम I D हमने निकाल के हमारा ये ये वाला जो है cruise control हमने इसमें जो है फिटमेंट कर दिया है। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे बिल्कुल प्रॉपर वाइज तरीके से इसका जो है cruise control जो है बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इसमें जो है फिटमेंट हो जाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसका हमने जो है पीछे का फाइबर भी लगा दिया है और ये बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इसका जो है फिटमेंट हो जाता है। और कोई से भी आपको अलग लगेगा ही नहीं कि इसमें आपने जो है अलग से कोई सा जो है फिटमेंट करवाया हुआ है आफ्टर मार्केट, ये आपको ये बिल्कुल जो है कंपनी फिटेड ही लगने वाला है। तो फर्स्ट हम देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग जो है टेस्टिंग के लिए निकले हुए हैं और यहाँ पे ये वाला जो क्रूज एक्टिवेट होता है आपकी जो रनिंग के थर्टी प्लस पे ही आपका ये वाला जो है आ, ये आपका जो cruise control ये एक्टिवेट होगा। तो यहाँ पे हमारा जो है cruise control का शाइन दिखाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमने जो है थर्टी प्लस करेंगे और इसके बाद में यहाँ आप पे देख सकते हैं फोर्टी एट पे हमारा ये वाला जो है cruise control ये हमारा जो है एक्टिवेट हो चुका है। फोर्टी नाइन पे हमने इसको जो है बिल्कुल सेट कर दिया है cruise control को और ये हमने जो है एक्सलेटर ब्रेक हमने छोड़ दिया है और थर्टी प्लस पे ये आप यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल ऑटोमेटिक चलती है और हमने जो है एक्सलेटर और ब्रेक पे से हमने जो है पैर हटा दिया है और ये ऑटोमेटिक चल रही है cruise control पे, ये आप देख पा रहे होंगे। और ये बिल्कुल बढ़िया और बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इसका जो है cruise control जो है हम लोग जो है टेस्टिंग के लिए निकले हुए हैं और बिल्कुल प्रॉपर तरीके से इसका जो है cruise control वर्किंग कर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे हम लोग कभी ब्रेक दबाएंगे तो ये जो cruise control जो है डीएक्टिवेट हो गया। तो, तो जैसे आप कभी ब्रेक भी दबाओगे तो आपका ये जो cruise control जो है ये आपका ये वाला जो है डीएक्टिवेट हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जैसे आपका ये वाला जैसे कभी ब्रेक पे पैर रखते हो तो आपका ये वाला जो है cruise control यहाँ से जो है डीएक्टिवेट हो जाता है। और जैसे हम कभी यहाँ से कभी प्लस करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हम लोग जो अभी जो cruise control को हम लोग जो है अभी प्लस करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो है हमारी जो है स्पीड बढ़ रही है cruise control की। यहाँ पे देख सकते हैं फोर्टी सेवन, फोर्टी नाइन, फिफ्टी तक हम लोग इसको जो है एक्टिवेट कर देंगे। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे यहाँ पे आपको दिख रहा होगा यहाँ पे हमने जो है फोर्टी सेवन तक हमने जो इसमें जो है एक्टिवेट कर दिया है। और हम लोग आगे चल के इसमें जो है हम लोग जो है सेवेंटी तक हम लोग जो है एक्टिवेट कर देंगे और ये काफ़ी बढ़िया और काफ़ी बढ़िया तरीके से इसका जो है एक्टिवेट हो जाता है। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं इस पे हमने सेवेंटी तक हमने एक्टिवेट कर दिया है। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे अभी ये वाला जो है सेवेंटी तक ये वाला पार कर जाएगा। तो जैसे कभी आपको एक्टिवेट।